यूज़
नहीं, मेटाबॉलिज्म पे बात कर लेते हैं आज।
होने का सेंस।
हम लोग मेटाबॉलिज्म कहते हैं, असल में ये है जो मेटाबॉलिज्म है, इसको हम मेटाबॉलिक रेट, मेटाबॉलिज्म जो शब्द आया है ये मेटाबॉलिक से आया है, और मेटाबॉलिक रेट होती है, होता है एक शरीर का चय अपचय, शरीर के द्वारा जो भी ऊर्जा ग्रहण की गई है, जो भी मैक्रोन्यूट्रिएंट्स लिए गए हैं शरीर के द्वारा, उन मैक्रोन्यूट्रिएंट्स को यूटिलाइज करने की स्पीड मेटाबॉलिक रेट कही जाती है। और मेटाबॉलिज्म जो है, मेटाबॉलिज्म के अंदर सिर्फ सिर्फ मेटाबॉलिक रेट नहीं आएगा। मेटाबॉलिक रेट कैलकुलेशन के लिए है। मेटाबॉलिज्म तीन चीज़ों से मिलकर के मेटाबॉलिज्म है। एक है कैटाबॉलिज्म, एक है एनाबॉलिज्म और एक है metabolism. Catabolic state, anabolic state और मेटाबॉलिज्म, ये तीनों मिलकर के मेटाबॉलिक रेट बनता है। तो मेटाबॉलिज्म है कुल कैलोरी खर्च करने की क्षमता, शरीर के द्वारा कुल कैलोरी खर्च करने करना या कुल कैलोरी का उपयोग करना। ठीक है, खर्च करने का मतलब तो है सिर्फ खर्च किया, पर कैलोरी का उपयोग करने को हम मेटाबॉलिज्म कहेंगे। ठीक है, उसमें कुछ कैलोरी खर्च करना भी है और कुछ कैलोरी खर्च किए बिना उपयोग करना भी है। तो कैसे, क्या है वो? एक होता है एनाबॉलिक स्टेट, एनाबॉलिज्म। एनाबॉलिज्म में कोई कैलोरी खर्च नहीं होती है, सिर्फ कैलोरी का रूप परिवर्तन, कैलोरी नहीं कहेंगे उसे, सिर्फ जो ऊर्जा है उसका रूप, एनर्जी का रूप बदल जाता है, फॉर्म बदल जाता है। जैसे मसल की के बढ़ने की प्रक्रिया में जब शरीर होता है तब वो एनाबॉलिक स्टेट में होता है। तो मसल के बढ़ने की प्रक्रिया जो होती है उसमें भी कैलोरी का उपयोग हो रहा है, ऊर्जा का उपयोग हो रहा है, पर वो ऊर्जा कौन सी है? वो प्रोटीन की ऊर्जा है। तो प्रोटीन की ऊर्जा कैलोरी के रूप में खर्च नहीं हो रही है, प्रोटीन की ऊर्जा एटीपी बनकर के खर्च नहीं हो रही है, प्रोटीन से मसल बिल्डिंग हो रही है, मसल सेल्स का निर्माण हो रहा है और उसमें तो मसल बढ़ रही है, पर फिर भी वो मेटाबॉलिज्म में आता है क्योंकि एनाबॉलिक स्टेट मेटाबॉलिज्म का एक पार्ट है। तो जैसे मसल बढ़ती है, सही शरीर को वातावरण मिला है, सही न्यूट्रिएंट्स मिले हैं, सही एक्सरसाइज की है, सही रेस्ट किया है और अच्छी नींद ले रहा है, तो ग्रोथ हार्मोन सिक्रेशन शरीर के अंदर होता है और ग्रोथ हार्मोन सिक्रेशन शरीर के अंदर होता है, उनमें टेस्टोस्टेरोन भी है, वो सब मिल करके मसल बिल्डिंग प्रोसेस को, मस्कुल मसल ग्रोथ स्टिमुलेशन को बढ़ाते हैं, मसल हाइपरट्रॉफी को बढ़ाते हैं। मसल हाइपरट्रॉफी जिस प्रक्रिया में होती है उसको कहते हैं एनाबॉलिज्म। उस उस प्रक्रिया में रहते हुए शरीर को कहा जाता है एनाबॉलिक स्टेट। ठीक है, अब इसका अपोजिट होता है कैटाबॉलिक स्टेट। कैटाबॉलिक स्टेट में ऊर्जा खर्च होती है, कैलोरी खर्च होती है, पर वो खर्च होने का ढंग थोड़ा बदल जाता है। एक तो होता है जो कार्ब वाली कैलोरी है उसको हम ऊर्जा के रूप में इस्तेमाल हमारा शरीर कर रहा है, फ्यूल के रूप में इस्तेमाल कर रहा है। एक होता है कि हमारे ब्लड में ब्लड ग्लूकोज का लेवल कम हो गया, और ग्लूकोज का लेवल कम हुआ या नहीं हुआ, अगर हम इंटेंस ट्रेनिंग कर रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं इंटेंसिटी के साथ, तो ब्लड ग्लूकोज ग्लूकोज का लेवल चाहे जो भी हो, अगर एमिनोज की मात्रा कम हो जाती है, एमिनो एसिड्स की मात्रा कम हो जाती है, तो हमारे शरीर में टेस्टोस्टेरोन का लेवल अपने आप कम हो जाता है। या हम जैसे कोई भी वर्कआउट करते हैं, कोई भी इंटेंसिटी, किसी भी इंटेंसिटी लेवल के साथ मॉडरेट या हाई वर्कआउट शुरू करते हैं, तो वर्कआउट शुरू करते समय हमारे शरीर, हमारे ब्लड में टेस्टोस्ट टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन है उसका लेवल सामान्य रहता है, और जब एक्सरसाइज शुरू करते हैं, वेट ट्रेनिंग शुरू करते हैं, तो उसका लेवल बढ़ना शुरू हो जाता है। क्यों बढ़ना शुरू हो जाता है? क्योंकि एक्सरसाइज करते हुए मसल सेल टूटेंगे, उनको रिकवर करना है। तो ये जो हार्मोन का लेवल है, टेस्टोस्टेरोन का जो लेवल है, वो लगभग एक्सरसाइज शुरू करने के पंद्रह मिनट के बाद पीक में जाता है और एक घंटे तक पीक पर बना रहता है, और उसके बाद वो फिर चाहे चाहे एमिनोज हो या ना हो, वो खुद से डाउन होना शुरू हो जाता है, क्योंकि उससे ज़्यादा देर तक वो शरीर में, रक्त में बना नहीं रह सकता। तो अब इस इस दौरान जो एनाबॉलिक स्टेट थी, इसमें तो मस्कुलर ग्रोथ वाला काम हुआ। अब जब टेस्टोस्टेरोन का लेवल लो हो गया तो ये निश्चित ही होता है कि लगभग एक घंटा, डेढ़ घंटा आदमी एक्सरसाइज करता है तो जो भी उसने प्रोटीन पहले खाया है, जो भी कुछ ले रखा है, वो यूटिलाइज हो चुका होता है। हमारी मसल फाइबर्स, सेल्स, इन सब में वो इस्तेमाल हो चुका होता है, तो ब्लड के अंदर अमीनो एसिड्स का लेवल लो हो गया होता है। जैसे ही ब्लड के अंदर अमीनो एसिड्स का लेवल लो होता है, हमारे शरीर का जो growth hormone, main muscular growth के लिए जिम्मेदार हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन, उसका लेवल भी कम हो जाता है। और जैसे ही उसका लेवल कम होता है, उसका अपोजिट हार्मोन ब्लड में आ जाता है। क्योंकि क्यों आता है? वो शरीर की सुरक्षा के लिए आता है, जीवन की सुरक्षा के लिए, उसके लिए इमरजेंसी होती है वो। इसलिए कि जो जो हमारे जो आ, क्या कहते हैं उसको, स्केलेटल मसल है, वो ज़्यादा होते हैं और वो कैलोरी खर्च करेंगे तो बहुत ज़्यादा तेज़ी से खर्च करेंगे, और ब्लड में अवेलेबल जो एनर्जी है उस उसकी मात्रा सीमित है, तो पूरा का पूरा हमारी मसल खर्च नहीं कर ले, इसके लिए मसल के माइटोकॉन्ड्रिया के भीतर कोई फ्यूल ना जा सके, तो वो कॉर्टिसोल एड्रिनल ग्लैंड से रिलीज होकर के ब्लड में आ जाती है और मसल को घेर लेती है, सेल को बाहर से एनर्जी लेने के लायक नहीं रखती है। तो फिर उस प्रक्रिया में क्या होता है कि सेल को क्योंकि एनर्जी चाहिए, तो वो खुद से अब अपने आप से ही एनर्जी तैयार करना शुरू करती है। और वो एनर्जी तैयार करने के लिए एक डैमेज सेल या बर्न हुआ सेल या कमज़ोर सेल को शरीर स्पेयर कर लेता है और उसको एमिनो एसिड्स में कन्वर्ट कर देता है, और उस एमिनो एसिड को फिर ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर लेता है। एक एक प्रक्रिया होती है उसके अंतर्गत, वो प्रक्रिया अगली बार बताएंगे। ग्लाइकोजन में कन्वर्ट कर लेता है, वो ग्लाइकोजन जो है वो, वो जिन सेल्स को ज़रूरत होती है वो वहाँ पे उपयोग में आ जाती है। तो ये जो कैटाबॉलिक स्टेट है, इसमें मसल सेल लॉस होता है, मसल सेल कम हो जाते हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि लंबा वर्कआउट नहीं करना चाहिए, मैराथन वर्कआउट करने से बचो। कोई भी मैराथन वर्कआउट करेंगे तो हम मसल बिल्ड नहीं कर सकते बहुत ज़्यादा अमाउंट में। तो बढ़िया तरीका यह है कि स्मार्ट, इंटेंस और शॉर्ट ऐसा वर्कआउट किया जाना चाहिए। तो तो मेटाबॉलिज्म के लिए कैटाबॉलिक स्टेट, एनाबॉलिक स्टेट, ये भी एनर्जी के यूज उपयोग करने की या मैक्रोन्यूट्रिएंट के उपयोग करने के ये तरीके हैं, ये सब मेटाबॉलिज्म में शामिल हैं। ये सारी प्रक्रिया सुबह से लेकर के शाम तक, चाहे वो मसल सेल बने हों और चाहे वो मसल, चाहे वो फैट फ्यूल की तरह इस्तेमाल हुआ हो, चाहे कार्बोहाइड्रेट को हमारे शरीर ने इस्तेमाल किया हो, चाहे वो हार्ट के काम करने से, लंग्स के काम करने से, लीवर के काम करने से एनर्जी खर्च हुई हो, चाहे चाहे कार्डियो करने से एनर्जी खर्च हुई हो, या कोई खेत में काम करने, किसी किसी भी तरह की एक्टिविटी से एनर्जी खर्च हुई हो, या कोई एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं, सब कुछ करने के बाद हम सो गए, उसके बावजूद भी हमारे जो जो ऑर्गन चल रहे हैं, जो जो सेल जीवित हैं, वो कैलोरी खर्च कर रहे हैं, उस टोटल एक्सपेंडिचर को मेटाबॉलिक रेट कहा जाता है। तो मेटाबॉलिज्म के अंदर खाली मेटाबॉलिज्म नहीं है, सिर्फ सिर्फ कार्ब मेटाबॉलिज्म नहीं है, मेटाबॉलिज्म के मेटाबॉलिज्म के अंदर कार्ब मेटाबॉलिज्म भी है, प्रोटीन मेटाबॉलिज्म भी है, फैट मेटाबॉलिज्म भी है, और मसल बनने की प्रक्रिया भी है, सब सब इसमें शामिल है। इस इस सबको मेटाबॉलिज्म कहा जाता है। और मेटाबॉलिक प्रोसेस जो बोला जाता है वो बहुत सारे केमिकल रिएक्शंस हैं जो कि हमारे शरीर के अंदर संपन्न होते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट वीक थोड़ा सा क्वेश्चन आप लोगों के पास होंगे, मैं भी थोड़ा होमवर्क करूँगा, तो करेंगे डिटेल में बात।